दोस्तों कैसे हो आप? उम्मीद करता हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों जैसा कि आप लोग देख सकते हैं हमारे सामने एक Automatic Voltage Stabilizer रखा हुआ है जो कि ब्लू बर्ड कंपनी का voltage stabilizer है। मेन लाइन पर इस्तेमाल होने वाला voltage stabilizer है। तो आज की वीडियो में हम इस स्टेबलाइजर को चेक करेंगे, देखेंगे कि इसमें क्या फॉल्ट है और फिर आपको बताएंगे कि हम इसे कैसे रिपेयर कर सकते हैं। तो बस आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो पूरा देखें, वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही साथ घंटी के निशान को ज़रूर दबा दें ताकि आपको हमारे आने वाले वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आसानी से मिल सके। देखिए दोस्तों ये स्टेबलाइजर का सर्किट कुछ इस तरीके का है, काफ़ी पुराना सर्किट है, काफ़ी पुराने मॉडल का ये स्टेबलाइजर है, टोलो ट्रांसफार्मर में है। और हमने देखिए एक वोल्ट मीटर लगा रखा है जो कि स्टेबलाइजर के आउटपुट पर लगा हुआ है। ये इसलिए लगा रखा है ताकि आपको वोल्टेज देखने में आसानी रहे, समझने में आसानी रहे। तो फिर चलिए इसे हमने ऑन कर दिया है, अब इसके वोल्टेज हम चेक करते हैं। ये देखिए स्टेबलाइजर हमारा आउटपुट कभी हाई दिखा रहा है, कभी लो दिखा रहा है। इसे जो 200-250 वोल्ट के बीच में आउटपुट निकालना चाहिए वो काम नहीं कर रहा है। चलिए दोस्तों अब सबसे पहले जो सर्किट में ये प्रीसेट दे रखे हैं इन सारे प्रीसेट्स को सेट करके देखते हैं, देखते हैं कि हमारी रिले सही से वर्क कर रही हैं या फिर नहीं कर रही हैं। तो ये प्रीसेट अलग-अलग रिले को ऑपरेट करने के लिए दे रखे हैं। अब एक एक करके सारे प्रीसेट्स को हम घुमा कर देखेंगे। ये देखिए ये प्रीसेट तो फ़िलहाल काम नहीं कर रहे हैं। ऐसे हम लगभग सभी प्रीसेट्स को चेक करेंगे। देखिए प्रीसेट अभी फ़िलहाल कोई भी काम नहीं कर रहा है। तो दोस्तों कुल मिलाकर बात यह है कि ये सर्किट हमारा रिपेयर में काफ़ी टाइम लेने वाला है। और देखिए काफ़ी पुराने मॉडल का सर्किट है ये। और इस सर्किट के बारे में आपको एक बात और बताते चलें, ये काफ़ी खतरनाक सर्किट होता है। इस सर्किट में आपको कभी भी आपके सामने ये सर्किट आए तो बहुत ध्यान से इसकी टेस्टिंग करें कि इस सर्किट में 220 वोल्ट एसी सप्लाई आती है। जी हाँ, इस सर्किट को ऑपरेट करने के लिए 220 वोल्ट एसी की सप्लाई भी दी जाती है। और उसके अलावा इसमें जो हमारा मेन ट्रांसफार्मर है उससे 24 वोल्ट की सप्लाई भी आती है। तो इस तरह से दो सप्लाई आने पर ये सर्किट हमारा सही से वर्क करता है। तो फिर दोस्तों अब इस सर्किट में ज़्यादा टाइम लगाना बेकार की बात है, क्योंकि अगर इस सर्किट को रिपेयर करेंगे तो कुछ टाइम बाद इसमें फिर फॉल्ट आएगा और फिर कस्टमर आपसे शिकायत करेगा। तो इसका सॉल्यूशन सबसे अच्छा हमारे पास है, इस सर्किट को हम बिल्कुल निकाल देते हैं। जी हाँ, इस सर्किट को हम बिल्कुल ही निकाल देंगे और इसकी जगह पर हम लगाएंगे देखिए अपना Skill Development का 7 स्टेप सर्किट। बहुत अच्छा सर्किट है, इससे 4 रिले ऑपरेट होंगी, प्लस टाइमर, हाई कट सब कुछ इसमें दे रखा है और इसमें किसी ट्रिगर ट्रांसफार्मर की जरूरत नहीं है। दोस्तों अब इसके कनेक्शन समझ लीजिए। सबसे पहले हमारे मेन ट्रांसफार्मर की इनपुट सप्लाई इसके अंदर आ जाएगी। इसके बाद जितनी रिले हैं उनका कॉमन, फिर input 3 relay, input 2 relay, input 1 relay, output relay और सबसे आखिर में आउटपुट और टाइमर की जो रिले है उसका कनेक्शन हो जाएगा। अब देखिए रिले समझ लीजिए, इसमें जो पहली रिले है वो हमारी इनपुट रिले है, दूसरी रिले इनपुट 2 है, तीसरी इनपुट 3 और चौथी आउटपुट रिले और लास्ट वाली जो रिले है वो हाई कट और टाइमर के लिए रिले दे रखी है। तो इस तरह से ये सारे कनेक्शंस हो जाएंगे। अभी आप देखो कितना ज़्यादा भद्दा लग रहा है, कितने बहुत ज़्यादा वायर इसमें यूज़ किए गए हैं, काफ़ी पुराने वायर हैं और पूरा वायर का एक जमघट लगा हुआ, तो हम ये सब हटा देंगे।
ये देखिए दोस्तों, हमने नया सर्किट इंस्टॉल कर लिया है। अब देखिए काफ़ी वायर कम हो गए हैं। अभी तो ये पुराने वायर हमने यूज़ किए हैं, हम ये पुराने वायर भी हटा देंगे, इसकी जगह हम सब नए वायर यूज़ करेंगे। अभी तो आपको दिखाने के लिए, ताकि ज़्यादा टाइम ख़राब ना हो, तो इसलिए हमने पुराने वायर पर ही कनेक्शन कर लिया है। दोस्तों अब समय है इस स्टेबलाइज़र को चेक करने का, तो चलिए इसे मेन लाइन से कनेक्ट करते हैं, ऑन करते हैं। ये देखिए हमने इसे ऑन कर दिया है। अभी ये स्टेबलाइज़र हमारा आउटपुट हाई दिखा रहा है, तो हमें थोड़ा सर्किट को सेट करना पड़ेगा। देखिए सेट करने के लिए इसमें केवल एक ही प्रीसेट है। ये देखिए ये 300 वोल्ट तक जा रहा है, इसे 200 250 वोल्ट के बीच में वर्क करना चाहिए। इस प्रीसेट से हम सेट करेंगे। देखिए सेटिंग करना बहुत ही आसान है। इस प्रीसेट को बस एक बार 250 वोल्ट पर आउटपुट ले आकर सेट करना है, जहाँ पर हमारा स्टेप आ जाएगा तो बाकी सारे स्टेप्स खुद ही आएंगे। हमें बार बार अलग अलग प्रीसेट सेट नहीं करने हैं। ये देखिए हमने एक बार सेट किया, अब सारे स्टेप्स हमारे ऑटोमेटिक आएंगे। और देखिए सारे फंक्शंस हमारे बढ़िया काम कर रहे हैं। हमारा voltage stabilizer 200 और 250 वोल्ट के बीच में आउटपुट निकाल रहा है। हमें बार बार सेट करने की ज़रूरत नहीं पड़ी। यहाँ तक कि हमारा हाई कट और टाइमर भी बस इस एक प्रीसेट से ही सेट हो जाता है। बहुत ही आसान है। वो लोग जो कि नए मैकेनिक हैं और ज़्यादा काम नहीं जानते हैं, वो लोग भी इसे आसानी से सेट कर सकते हैं और कोई भी स्टेबलाइज़र आसानी से रिपेयर कर सकते हैं। अब देखिए दोस्तों, एक वोल्ट मीटर हमने इसमें और लगा लिया है। देखिए जो डिजिटल वाला वोल्ट मीटर ही है हमने इनपुट पर लगा दिया ताकि आपको इनपुट भी आसानी से समझ में आ सके। देखिए ये हमारा डिजिटल वाला वोल्ट मीटर इनपुट bholtage दिखा रहा है और हमारा एनालॉग वाला जो वोल्ट मीटर है वो हमारा आउटपुट bholtage दिखा रहा है। ध्यान दीजिएगा, हम इनपुट bholtage बढ़ा रहे हैं और हमारा आउटपुट बिल्कुल अच्छे तरीके से वर्क कर रहा है। तो उम्मीद है दोस्तों वीडियो आपको पसंद ज़रूर आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही साथ घंटी के निशान को ज़रूर दबाएं, क्योंकि घंटी के निशान को आप दबाओगे तभी आपको हमारे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आसानी से मिल सकेगी। अब देखिए दोस्तों, इस स्टेबलाइज़र की वायरिंग हमने चेंज की है, तो इस तरह से काफ़ी अच्छा मालूम पड़ रहा है। आप कंपेयर करो पहले कैसा दिखाई पड़ रहा था और अब कैसा दिखाई पड़ रहा है। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।